नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं अपने YouTube channel team vacancy Guru पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से बीटीएससी ANM दस हज़ार सात सौ नौ को लेकर के एक बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आप लोग को बताने वाला हूं। जी हां साथियों, जो भी स्टूडेंट्स काउंसलिंग का वेट कर रहे हो, आप सभी के लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों चलिए दोस्तों जानकारी के ऊपर चलते हैं, क्या जानकारी यहाँ पर मैं बताने वाला हूँ और आप लोग को डिटेल्स में समझाते हैं। उससे पहले दोस्तों, जो भी चैनल पर नए आए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर सेट कर लीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों, ये जानकारी आपको यूट्यूब पर कहीं पर भी नहीं मिलेगा, कोई भी यहां पर आप कह सकते हो प्लेटफॉर्म के पर ये जानकारी नहीं दिया गया। लेकिन सबसे पहले और सबसे सटीकता से यहां पर मैं आपको जानकारी समझाना चाहता हूं, क्योंकि ये प्रॉब्लम बहुत सारे कैंडिडेट्स फेस कर रहे हैं और आगे आने वाले समय काउंसलिंग में भी बहुत सारे लोग यहां पर फेस करेंगे, तो आप सभी को अभी से ही समझते चलना है। चलिए दोस्तों, जानकारी के ऊपर चलते हैं और आप लोग को डिटेल्स में समझाते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, तो ये इंफॉर्मेशन होने वाला है आपके एप्लीकेशन फॉर्म या फिर आप बोलिए रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर आप बोलिए कोई और चीज़ों की बीटीएससी में आप लोगों ने आवेदन किया था उस समय आपको प्रूफ के लिए दिया गया था, उन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी होगा। जैसा कि मैंने आपको एक डिटेल्स वाला वीडियो बनाया है कि काउंसलिंग में आपका एक डॉक्यूमेंट्स ये भी रहेगा कि जब आपने आवेदन किया था उस समय का आपको यहाँ पर आप एक तरीके से बोलिए तो आपका एप्लीकेशन फॉर्म मांगा जाएगा, आपका एप्लीकेशन फॉर्म हो गया, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर हो गया, जो भी यहाँ पर डिटेल्स रहेंगे वो सभी मांगे जाएंगे। अब बहुत सारे कैंडिडेट्स आप कहिए तो उन लोग का कहना है कि सर हमने उस समय जब आवेदन किया था उस समय हमने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड ही नहीं किया था, तो अब क्या इसे हम दोबारा डाउनलोड कर सकते हैं, इसकी भी प्रक्रिया को बताएंगे, साथ में आपको एकदम डिटेल्स में बताएंगे। देखिए ये जानकारी क्यों इंपॉर्टेंट है सभी लोगों के लिए भी मैं बता देना चाहता हूं। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि काउंसलिंग के समय में पहुंच तो जाते हैं पर कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि छूट जाते हैं, तो उनमें से हो सकता है कि आपका आ, किसी कारण से फट जाए या फिर मैं ऐसा होना तो नहीं चाहिए, पर भगवान ना करे कि ऐसा हो, लेकिन हो सकता है कुछ परिस्थितियां आती है जिसमें कि ऐसा हो जाता है। तो आपको कैसे क्या प्रक्रिया करना है और जिससे कि आप तुरंत से तुरंत यहां पर अपने एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हो, साथ में आप लोग अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को पता कर सकते हो, साथ में जो भी यहां पर आपको आवेदन करते समय दिए जाते हैं उन डॉक्यूमेंट्स को आप लोग डाउनलोड कर सकते हो। सभी प्रक्रिया को एकदम आपको डिटेल्स में समझाने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा बीटीएससी के ऑफिशियली साइट पे। बहुत सारे लोग होंगे जो कि जाएंगे, आप कर सकते हो जो कि दूसरे पर रिकमेंड करता है उस साइट पे। मैं पहले ही कह देना चाहता हूं जो कि यहाँ पर परीक्षा जो कि परीक्षा के dot N I C dot in है उसी वेबसाइट पे आपको जाना है, वहीं पर आपको ये देखने को मिलेगा। यहीं पर से आपको सभी कुछ डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड करना है। सबसे पहले दोस्तों आप लोग को मैं कह देना चाहता हूं, बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो कि लगातार पूछे थे कि सर अगर होता है तो बताइए कैसे होता है, तो इसके लिए मैंने डिटेल्स वाला वीडियो लाया हूं। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो आप लोग हमारे जो कि टेलीग्राम पर जुड़ जाइए और मुझे पर्सनली डीएम कीजिए, हो सकेगा तो मैं आपकी मदद करूंगा और जो भी इतना जितना हो सकता है एक भाई के तौर पे मैं उतना मदद करने के लिए तैयार हूं। तो आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप लोग फर्स्ट ऑफ ऑल ज्वाइन हो जाइएगा और ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हो तो डीएम कर सकते हो, यानी कि पर्सनल मैसेज कर दीजिएगा, मैं आपकी जरूर जरूर हेल्प करने का पूरा कोशिश करूंगा। सबसे पहले दोस्तों ये बीटीएससी का ऑफिशियली साइट है, आपको इस पर आना होगा।
आप लोग को डाउनलोड करने के लिए, और यहीं पर आपको सभी चीजें देखने को मिलेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर नीचे देखने लगते हैं, आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ऊपर में ही सभी चीजें यहाँ पर दिया गया है। मान के चलिए आपका कुछ रजिस्ट्रेशन स्लिप भी होता है, आपको पता होना चाहिए आवेदन करते हो तो उस समय आपका रजिस्ट्रेशन स्लिप भी होता है। तो अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन स्लिप नहीं है तो उसे डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म जिसमें कि आपका इधर फोटो लगा रहता है, मैं यहाँ पर दिखा भी देना चाहता हूँ, कुछ इस प्रकार से आपका रहेगा एप्लीकेशन फॉर्म जिसमें कि आपका तस्वीर, आपका जो भी यहाँ पर मैंने बोला था इसे निकलवा लीजिएगा। अब जो कैंडिडेट्स नहीं निकलवाए हैं उनके लिए भी यहाँ पर एक तरह से बोलिए कि अभी मौका है, या फिर ये मौका हमेशा रहेगा। ये मौका सिर्फ काउंसलिंग के लिए नहीं, चाहे आप ज्वाइनिंग लो, चाहे आप आगे की प्रक्रिया करो, सभी के लिए ये मौका रहेगा, तो इसके लिए घबराइएगा मत। तो सबसे पहले दोस्तों, अगर आपको यहाँ पर अगर कोई डुप्लीकेट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन स्लिप निकलवाना है तो आप लोग इसे क्लिक कर सकते हो। अगर आपको कोई यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म मान के चलिए जैसा कि मैंने दिखाया, वो अगर आपने वो नहीं किया है तो वो भी कर सकते हो। साथ में अगर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पता है तो नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर पर भी आप लोग जाकर के जो भी आपकी डिटेल्स है, आपका नाम, आपका जो भी पता, क्योंकि ये सभी चीज़ रिकॉर्डेड रहता है। अगर आप आवेदन करते हो बीटीएससी में तो वो सभी चीज़ रिकॉर्डेड रहता है जब तक आपका नियुक्ति नहीं हो जाता है। तो ये सभी चीज़ रिकॉर्डेड है, तो आप लोग को कोई भी घबराने की चीज़ नहीं है, आप लोग कर सकते हो। क्या प्रक्रिया रहेगा वो यहाँ से मैं समझा देना चाहता हूँ। तो बस आपको क्या करना है, सबसे पहले एक सिंपली पर जाते हैं, यहाँ पर प्रिंट जो कि डिटेल्स भरा यहाँ पर चले जाते हैं। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर हम लोग आ चुके हैं डाउनलोड, यहाँ पर आप कह सकते हो रजिस्ट्रेशन स्लिप। मैं पहले ही आपको बता देना चाहता हूं, सभी के लिए नेसेसरी नहीं है। जो खास कैंडिडेट्स का यहाँ पर कोई डॉक्यूमेंट्स जो गुम हो गया है या फिर आप बोलिए उन्होंने डाउनलोड नहीं किया था उस समय जिस समय उन्होंने आवेदन किया था, अगर आपने आपने आवेदन करते समय जब आपने डाउनलोड किया था फॉर्मेट तो उसमें आपका सभी चीज आ गया, तो आपको घबराने की बात नहीं है, आपके लिए भी इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप देख लीजिए, बस आप लोग डाउनलोड मत कीजिएगा। लेकिन जो कैंडिडेट्स को डाउनलोड करना है, जिन कैंडिडेट्स का बुलाया है वही लोग डाउनलोड कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो कि आप एक तरीके से कह सकते हो गुमराह हो जाते हैं कि सभी लोग को डाउनलोड करना है। ऐसी कोई बात नहीं है, जो कैंडिडेट्स का गुम हो गया या फिर उनका नहीं मिल रहा है तो वही कैंडिडेट्स यहाँ पर आप कह सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म और रजिस्ट्रेशन स्लिप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप दोबारा डाउनलोड करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, कितनों बार आप डाउनलोड कर सकते हो, ये बीटीएससी का साइट पे लिखा गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपको क्या क्या चीज डालना होगा आपके रजिस्ट्रेशन स्लिप को डाउनलोड करने के लिए, तो सबसे पहले आपका कैंडिडेट का नाम, फिर यहाँ पर आपके हस्बैंड का नाम, उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ, और उसके बाद यहाँ पर जेंडर, और जो आपका यहाँ पर अगर आप बिहार के निवासी हो तो यस मारना है, अगर आप बिहार के निवासी नहीं हो तो आपको नो मारना है। फिर आपको जो यहाँ पर कैप्चर दिया हुआ है उसे फिल करना होगा। उसके बाद डायरेक्टली आप प्रोसीड वाले सेक्शन पर क्लिक कीजिएगा तो आप लोग का यहाँ पर सक्सेसफुल आपका फॉर्मेट दिखा दिएगा। अब मैं यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ कि इसके वजह से आप प्रोसीड करोगे तो क्या चीज दिखाएगा। प्रोसीड कीजिएगा, आप लोगों के सामने जो भी यहाँ पर फॉर्म आपके नाम से फिल होंगे वहां पर आपका खुल जाएगा। उसके बाद अपना पिता का नाम देख लीजिएगा और उसके हिसाब से आपको डायरेक्टली यहाँ पर क्लिक करना है कि प्रिंट योर रजिस्ट्रेशन स्लिप। तो वहां पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो भी यहाँ पर रहेगा वो आपका ओपन हो जाएगा और वहां से आप डायरेक्टली यहाँ पर प्रिंट करा सकते हो। मैंने जो कि आप कर सकते हो सेपरेटली Anm के लिए भी करके देख चुका हूं, तो घबराने की कोई बात नहीं है, सभी कैंडिडेट्स के लिए लागू होता है और सभी कैंडिडेट्स के लिए डाउनलोड होता है। आप अगर एप्लीकेशन फॉर्म को आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो तो आपको बस यहाँ पर दो चीज़ और भरने होंगे जो कि आपका एक रहने वाला है। जब आपने आवेदन किया होगा तो उसी समय में आपको मैसेज में ये सभी जो कि डिटेल्स दिए होंगे और उसी डिटेल्स को आपको फिल करना होगा। उसमें एक डिटेल्स ये रहेगा कि आपका कौन से डेट को आपने फॉर्म को आवेदन किया था तो उस डेट को भरना होगा और एक आप लोग का नंबर होने वाला है ट्रांजेक्शन नंबर, तो वो आपको फिल करना होगा। वो आपके मैसेज में आया हुआ होगा तो आप मैसेज से ही ये पता करके आप इसमें फिल कर दीजिएगा तो आप लोग का फिर से यहाँ पर डाउनलोड कर पाइएगा। बहुत सारे कैंडिडेट से जो कि घबरा रहे थे कि सर कैसे डाउनलोड होगा, जो भी स्टूडेंट्स का ऐसा हो गया तो कैसे डाउनलोड होगा। कोई भी घबराने की बात नहीं है, आप सभी का डाउनलोड हो जाएगा। अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म अगर आप उस समय डाउनलोड नहीं किया था या फिर कुछ भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट जो कि आपने उस समय डाउनलोड नहीं किया था वो सभी डाउनलोड यहाँ से हो सकते हैं, तो कोई भी घबराने की बात नहीं है। यही जानकारी आप लोग को बताना था। अगर आपको जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये जानकारी खास तौर पर एएनएम दस हज़ार सात सौ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। चाहे आप ज्वाइनिंग लेते समय आपको जरूरत होगा, चाहे आपका यहाँ पर एक तरीके से बोलिए ये सभी चीज़ें होते हैं जो कि आपको जरूरत हमेशा पड़ता रहता है। चाहे आप ज्वाइनिंग लेते रहोगे तो पर भी इसका डॉक्यूमेंट्स का जरूरत पड़ेगा। तो अगर आपने सेपरेटली नहीं रखा, अगर आपने उसे सुरक्षित नहीं रखा तो हो सकता है कुछ कारणवश से यहाँ पर दिखते आ जाए। तो इसीलिए आप लोग को ये चीज़ें ले जाना और ये चीज़ समझना बहुत ही इंपॉर्टेंट था। तो यही जानकारी आप लोग को बताया था। अभी तक ये कोई भी जानकारी नहीं बताया गया है, सिंपल मैंने पूरा प्रोसेस बताया। तो यार इसी बात पर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, थैंक यू.